हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद। स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल being learner में। मैं mohnish pandey स्वागत करता हूं आप सब आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी लोग स्वस्थ होंगे। तो आज की Current Affairs में आज आपके सामने मैं कुछ प्रश्न आया हुआ हूं, देखेंगे उन प्रश्नों को। कृपया वीडियो को देखने से पहले लाइक एवं सब्सक्राइब एवं 10 लोगों को शेयर अवश्य कर दें। चलिए पहले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। पहला प्रश्न था आपका, दवा निर्माता कंपनी सिप्ला के फिर से प्रबंध निदेशक एमडी और वैश्विक मुख्य कार्यकारी अधिकारी किसको नियुक्त किया गया? तो इससे संजय बंसल, अजय त्यागी, उमंग वोहरा या रजनीश कुमार, किसको बनाया गया? इसका सही उत्तर देखेंगे गाइज। इसका सही उत्तर होगा आपका अजय, इसका सही उत्तर होगा उमंग वोहरा। तो इसका उमंग वोहरा को बनाया गया है। सिप्ला के एमडी बने हुए हैं। यहाँ पर देखेंगे सिप्ला की अगर हम बात करें तो सिप्ला की स्थापना कब होती है? सिप्ला की स्थापना 1935 ईस्वी में हुई थी और मुख्यालय इसका मुंबई में है, अर्थात महाराष्ट्र में। और संस्थापक ख्वाजा अब्दुल हमीद को इसके संस्थापक थे। और एमडी अभी अभी कराया मैंने कि एमडी उमंग बोहरा को बनाया गया है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट। टॉप फाइव कंपनी के एमडी भी यहाँ पर लिखे हुए हैं, उनको भी देखेंगे। पेट्रोनेट एलएनजी लिमिटेड के एमडी और सीईओ अक्षय कुमार सिंह को बनाया गया। और टाटा पावर के एमडी और सीईओ हैं वो प्रवीण सिन्हा, प्रवीण सिन्हा बने हुए हैं। और नेशनल सिक्योरिटीज डिपॉजिटरी लिमिटेड इनके जो सीईओ हैं वो नाग शावरा राव, नाग शवरा राव को बनाया गया है। तो तीन यहाँ पर एमडी जो थे वो आपके सामने थे। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। उससे पहले यहाँ पर कुछ एमडी और दिए गए हैं, उनको भी देख लें। भारतीय एक्सा जनरल इंश्योरेंस के जो एमडी और सीईओ हैं वो संजीव श्रीनिवासन को बनाया गया। भारतीय एक्सा जनरल इंश्योरेंस और महिंद्रा एंड महिंद्रा के एमडी और सीईओ जो बनाया गया है वो पवन गोयनका को बनाया गया है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है आपका, अल्विन कुर्ती किस देश के नए प्रधानमंत्री नियुक्त किए गए हैं? अल्विन कुर्ती किस देश के नए प्रधानमंत्री नियुक्त किए गए हैं? यहाँ पर देखेंगे चार ऑप्शन। पहला ऑप्शन युगांडा, दूसरा कोसोवो, तीसरा इंडोनेशिया और चौथा रूस। तो इसका सही उत्तर है, सही उत्तर देखेंगे, इसका सही उत्तर है इसका कोसोवो। और कोसोवो की अगर हम बात करें तो कोसोवो की राजधानी, कोसोवो है कहाँ स्थित? तो कोसोवो यूरोप महाद्वीप में स्थित है। और राजधानी की अगर हम बात करें तो राजधानी परिस्टिना, परिस्टिना है इसकी राजधानी। और करेंसी की अगर हम बात करते हैं तो करेंसी इसकी यूरो है। और प्रधानमंत्री अल्बिन कुर्ती अभी बताया था, अल्बिन कुर्ती जो नए प्रधानमंत्री बने ये कोसोवो के बने, यूरोप महाद्वीप में ये स्थित है आपका।
नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है आपका टॉप फाइव देशों के प्रधानमंत्री यहाँ पर लिखे हुए हैं, उनको भी देखेंगे। ट्यूनेशिया के नए प्रधानमंत्री हिचेम मचिची को बनाया गया है। फ्रांस के नए राष्ट्रपति जीन कैस्टेक्स को बनाया गया। सिंगापुर के नए प्रधानमंत्री ली सियन लुंग को बनाया गया। इजराइल के नए प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू, पता होगा आपको इजराइल के नए प्रधानमंत्री जो बने हैं वो बेंजामिन नेतन्याहू को बनाया गया। और इराक के नए प्रधानमंत्री मुस्तफ़ा अल कदीमी को बनाया गया है। तो यहाँ पर ये टॉप फाइव देशों के प्रधानमंत्री थे, इनको भी देखेंगे आप। चलिए तीसरे प्रश्न की ओर बढ़ते हैं कि विश्व क्षय रोग दिवस कब मनाया जाता? तो विश्व क्षय रोग दिवस यानी कि वर्ल्ड ट्यूबरक्लोसिस डे कब मनाया जाता? तो ऑप्शन देखेंगे यहाँ पे 24 मार्च, 25 मार्च, 21 मार्च और 23 मार्च। तो यहाँ पर देखेंगे इसका सही उत्तर जो होगा विश्व वर्ल्ड ट्यूबरक्लोसिस डे 24 मार्च को मनाया जाता। अच्छा, 24 मार्च को क्यों मनाया जाता है? क्योंकि क्योंकि 24 मार्च अठारह सौ बयासी ईस्वी को जर्मन फिजिशियन और बायोलॉजिकल जो वैज्ञानिक थे रॉबर्ट कोच, रॉबर्ट कोच ने इसका जो जीवाणु था टीबी का, तो टीबी के जीवाणु की खोज की थी। और टीबी का जो बैक्टीरिया होता है, टीबी का जो जीवाणु होता है, उसकी खोज किसने की थी? तो रॉबर्ट कोच ने की थी। तो टीबी में जीवाणु कौन सा होता है? ये माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस, ये इसका जीवाणु होता है। और व्यक्ति को खांसी और छींक के जरिए ये फैल सकता है मरीज को। और टीबी, टीबी की अगर हम बात करें तो ज़रूरी नहीं है कि टीबी फेफड़ों में होती है। फेफड़ों में अगर होती है तो फेफड़ा पूरा इन्फेक्शन हो जाता है, फेफड़ों, फेफड़े में, फेफड़ों में स्पॉट आ जाते हैं। अब यहीं पर अगर फेफड़े से ये बाहर निकलती है तो रीढ़ की, रीढ़ की तपेदिक भी बोलते हैं, क्योंकि क्षय को, इसको क्षय रोग भी बोलते हैं, तपेदिक भी बोलते हैं। तो अगर ये फेफड़ों से बाहर निकल के आती है तो फेफड़ों से बाहर निकल के आएगी तो रीढ़ की, रीढ़ की टीबी भी बोलते हैं। तो रीढ़ की टीबी अगर होती है आपको तो अमूमन आपके पेट में दर्द होगा और पीठ में दर्द होगा। अगर पीठ में दर्द आपका होता है तो समझ लें आपका कि रीढ़ की, रीढ़ में तपेदिक है। और गुर्दे में अगर टीबी होती है तो गुर्दे में भी अगर आपकी टीबी होती है तो ये संभव हो सकता है कि यूरिन में रक्त, यूरिन में ब्लड भी आ सकता है। तो यूरिन में अगर ब्लड आता है तो गुर्दे में टीबी के लक्षण हैं। तो ये कब मनाया जाता है? 24 मार्च, 24 मार्च को मनाया जाता है। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है कि बताया भी था देखो मैंने अभी, तो 24 मार्च अठारह सौ बयासी को जर्मन फिजिशियन और माइक्रोबायोलॉजिस्ट रॉबर्ट कोच ने टीबी के बैक्टीरियम जीवाणु माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस की खोज की थी और उनकी यह खोज भी आगे चलकर टीबी के निदान और इलाज में बहुत मददगार साबित हुई। तो इसके यहाँ पे थीम देखना, द क्लोजेस्ट टिकिंग इसकी थीम है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। T twenty international, T twenty international cricket में अपनी कप्तानी में सबसे ज़्यादा मैच जीतने वाले कौन से कप्तान बने हैं? तो टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में अपनी कप्तानी में सबसे ज़्यादा मैच जीतने वाले जो कप्तान बने हुए हैं वो हैं आपके असगर अफगान। सही उत्तर इसका जो होगा गाइज वो होगा इसका असगर अफगान। अब असगर अफगान कहाँ के खिलाड़ी हैं तो ध्यान रखना असगर अफगान ये अफगानिस्तान के खिलाड़ी हैं। तो असगर अफगान ने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में एक अपने नाम एक बड़ा रिकॉर्ड हासिल किया हुआ है। अफगानिस्तान कप्तान है ये असगर इंटरनेशनल टी ट्वेंटी में सबसे ज़्यादा मैच जीतने वाले कप्तान बन गए और इन्होंने ऐसा करके एम एस धोनी, महेंद्र सिंह धोनी का रिकॉर्ड तोड़ दिया। अब हम महेंद्र सिंह धोनी की बात करें तो धोनी ने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में कप्तान के तौर पर इकतालीस मैच जीते हुए थे। अब महेंद्र सिंह धोनी के इकतालीस मैच थे, वहीं अब असगर ने जो अफगानिस्तान के खिलाड़ी हैं अपने टीम के लिए टी ट्वेंटी में कुल बयालीस मैच जीते हुए उन्होंने, यानी कि एक अंक से इन्होंने बढ़ोतरी कर ली। पहले इकतालीस महेंद्र सिंह धोनी के थे और क्या असगर अफगान, तो इनके बयालीस मैच हो गए टोटल, तो इन्होंने रिकॉर्ड जो था वो महेंद्र सिंह धोनी का तोड़ दिया। तो याद रखना ये अफगानिस्तान के खिलाड़ी हैं। अब बात करें बीसीसीआई के बारे में, उस दिन मैंने बताया हुआ था, आज चर्चा करते हैं आईसीसी के बारे में। तो आईसीसी विश्व में क्रिकेट मैच है, जो विश्व में क्रिकेट मैच कराता वो कौन कराता, आईसीसी रेगुलेट करता है इसका। आईसीसी का full form international cricket council, Hindi में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद भी बोलते हैं। स्थापना कब हुई है? आईसीसी की स्थापना आपकी पंद्रह जून उन्नीस सौ नौ ईस्वी को हुई थी और यहीं पर इसका जो मुख्यालय है वो दुबई में है। दुबई मतलब संयुक्त अरब अमीरात। एक और प्रश्न याद रखना, होप मंगल मिशन जो भेजा गया, एच ओ पी मंगल मिशन जो भेजा गया वो संयुक्त अरब अमीरात ने ही भेजा हुआ है मंगल ग्रह पर। और हाल के ही अमेरिका की जो कंपनी है नासा, नासा ने नासा ने कहा कि मंगल ग्रह पर पानी अगर था तो गया कहाँ, क्योंकि मंगल ग्रह पर का, का, काफ़ी हजारों साल पहले नाल तालाबों में और झीलें वहाँ पर थीं, लेकिन अगर पानी का अवशोषण हुआ तो इतना ज़्यादा कैसे हो सकता है। ये अमेरिका की कंपनी नासा के वैज्ञानिकों ने यह दावा किया। तो आईसीसी विश्व क्रिकेट मैच आईसीसी कराता और इसका मुख्यालय जो है वो इसका दुबई में है आपका, दुबई मतलब संयुक्त राष्ट्र में। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है आपका कि किस राज्य की सरकार ने जानवरों की मदद के लिए देश का पहला एम्बुलेंस नेटवर्क शुरू किया? अच्छा प्रश्न, तो ये एक जानवरों की पहल के लिए अच्छा प्रश्न है आपका, किस राज्य की सरकार ने जानवरों की मदद के लिए देश का पहला एम्बुलेंस नेटवर्क? चार ऑप्शन यहाँ पर देखेंगे, उड़ीसा, कर्नाटक, केरल या आंध्र प्रदेश। तो दोस्तों इसका सही उत्तर जो होगा वो होगा इसका आंध्र प्रदेश। तो आंध्र प्रदेश की सरकार ने जानवरों की मदद के लिए देश का पहला एम्बुलेंस नेटवर्क शुरू कर दिया। अगर एम्बुलेंस से कहीं भी जानवर किसी भी घायल हो गया या किसी भी बीमारी से पीड़ित है या जूझ रहा है तो उसको एम्बुलेंस से तुरंत मुहैया कराया जाएगा, उसको दवा, उसका उपचार मुहैया कराया जाएगा। तो आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री की अगर हम बात करें तो आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री वाई एस जगनमोहन रेड्डी ने आवारा जानवरों की मदद के लिए नई पहल शुरू की है। इस सुविधा के बाद अब राज्य के आवारा जानवरों को समय पर मदद दी जाएगी। इस मिशन में जानवरों के इलाज के लिए एम्बुलेंस की सुविधा शुरू की गई है। तो इस एम्बुलेंस से एक कॉल आप करेंगे तो मदद पहुंचाई जाएगी। इस सुविधा के तहत एक कॉल करने पर ही जानवरों के लिए मदद पहुंचा दी जाएगी। तो आंध्र प्रदेश में ये हुआ है। और आंध्र प्रदेश में कुछ चीज़ें और ध्यान रखेंगे कि श्री हरिकोटा में श्री सतीश धवन स्पेस सेंटर, तो पूछा जाता है कि अगर श्री हरिकोट श्री सतीश धवन स्पेस सेंटर कहाँ स्थित है? तो श्री हरिकोटा में है ये। और कोलेरू झील और पुलकट झील ये भी आपकी आंध्र प्रदेश में प्रमुख झीलें हैं। आंध्र प्रदेश की प्रमुख झीलें कोलेरू झील और दूसरी है आपकी पुलकट झील। और नागार्जुन सागर बांध किस नदी पर है? तो याद रखना कृष्ण भगवान जो कृष्ण भगवान ने जो नृत्य किया था वो नाग नांग के ऊपर किया था समुद्र में, तो याद रखना कि नागार्जुन सागर बांध जो है वो कृष्णा नदी पर है, तो ऐसे याद रखना। और एक बांध और है अलमाटी बांध, अलमाटी बांध भी आपका कृष्णा नदी कृष्णा नदी पर बना हुआ है। अलमाटी बांध की अगर बात करें तो अलमाटी कृष्ण भगवान की कृष्ण भगवान छोटे पे मिट्टी बहुत खाते थे, तो मिट्टी से याद रखना कि अलमाटी बांध किस नदी पर है, तो ये भी कृष्णा नदी पर है। और नागार्जुन सागर बांध ये भी आपका कृष्णा नदी पर है और यह भी आपका आंध्र प्रदेश में है। अब देखेंगे भारत का पहला, देश का पहला इग्लू कैफे कहाँ खोला गया? जम्मू कश्मीर में खोला गया। और देश के पहले एम्प्यूटी क्लिनिक का उद्घाटन जो हुआ है वो आपका चंडीगढ़ में हुआ है। चलिए अगले प्रश्न है, पहली एशियाई ऑनलाइन शूटिंग चैंपियनशिप में भारत ने सबसे ज़्यादा पदक जीते हैं। अच्छी बात है, भारत के लिए गर्व की बात है कि पहली एशियाई ऑनलाइन शूटिंग में चैंपियनशिप में भारत ने सबसे ज़्यादा पदक जीते हुए हैं। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। भारत के किस पड़ोसी देश ने तेईस मार्च को अपना राष्ट्र दिवस मनाया? ऑप्शन इसके देखेंगे आप लोग, या पाकिस्तान या श्रीलंका या भूटान या म्यांमार। दोस्तों इसका सही उत्तर जो होगा वो तेईस मार्च की अगर हम बात करें तो शहीद शहीद दिवस भी तेईस मार्च को मनाया जाता है। इस दिन शहीद भगत सिंह, राजगुरु थापर, सुखदेव थापर एंड राजगुरु की को फांसी दे दी गई थी। अब इसी दिन तेईस मार्च को विश्व मौसम विज्ञान जल दिवस भी मनाया जाता। विश्व मौसम विज्ञान जल दिवस तेईस मार्च को मनाया जाता और तेईस मार्च को ही शहीद दिवस और तेईस मार्च को ही राष्ट्र दिवस मनाया जाता है। एक चीज़ और कि तेईस मार्च, तीस जन, शहीद दिवस तेईस मार्च को मनाया जाता है, तीस जनवरी को भी शहीद दिवस मनाया जाता है। महात्मा गांधी महात्मा गांधी जब नाथूराम गोडसे ने गोली मारी थी वो तीस जनवरी को ही मारी थी, तो उस दिन भी शहीद दिवस मनाते हैं। अब तेईस मार्च को यहाँ पर जो उत्तर होगा वो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों पाकिस्तान। तो पाकिस्तान ये क्यों मनाता है तेईस मार्च को अपना राष्ट्र दिवस? इंपॉर्टेंट नोट से देखेंगे यहाँ पे। पाकिस्तान दिवस पाकिस्तान में मनाया जाने वाला राष्ट्रीय दिवस है। इसे लाहौर संकल्प और पाकिस्तान के पहले संविधान के पारित होने के उपलक्ष्य में प्रतिवर्ष तेईस मार्च को मनाया जाता है और तेईस मार्च उन्नीस सौ छप्पन को पाकिस्तान के पहले संविधान को अपनाया गया था। तो यहाँ पर यह फैक्ट हुआ कि तेईस मार्च उन्नीस सौ छप्पन को पाकिस्तान के पहले संविधान को अपनाया गया था, इसलिए ये राष्ट्र दिवस के रूप में मनाता है। पाकिस्तान की अगर हम बात करें, पाकिस्तान कहाँ स्थित है? एशिया महाद्वीप में स्थित है। राजधानी सबको पता होगी, पाकिस्तान की राजधानी जो थी वो इस्लामाबाद थी और करेंसी सबको मालूम है पाकिस्तानी रुपया। और आज़ाद कब हुआ था पाकिस्तान? तो आज़ाद तो सभी लोग जानते हैं कि अपना देश पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को आज़ाद हुआ था। ये साला एक दिन पहले ही आज़ाद हो गया। तो पाकिस्तान की स्थापना चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हुई। और प्रधानमंत्री सबको मालूम होंगे इमरान खान है। और पाकिस्तान के राष्ट्रपति की अगर हम बात करें तो याद रखना आरिफ अलवी, आरिफ अलवी ये पाकिस्तान के आपके राष्ट्रपति हैं। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। वर्ष 2020 का गांधी शांति पुरस्कार किसे सम्मानित किया गया? <clears throat> बंगबंधु शेख मुजीबर रहमान को या काबूस बिन सईद अल सैद को, मुश्ताक अली खान को या यशस्विनी देसवाल को? तो गाइज पहली, पहला प्रश्न तो यही है कि बंगबंधु की उपाधि किसको दी गई? तो बंगबंधु की उपाधि जो है वो शेख मुजीबर रहमान को दी गई है। और बंगबंधु शेख मुजीबर रहमान ये थे कौन? बांग्लादेश के संस्थापक के रूप में जाना जाता है और इन्हीं के वंशज हैं वो बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना। शेख हसीना बैठी हुई हैं। और ध्यान रखना, भारत और बांग्लादेश के बीच में जो संप्रीति युद्धाभ्यास हुआ है, संप्रीति, तो ये इस समय भारत की जो प्रीति है वो बांग्लादेश की शेख हसीना के साथ लगी हुई है। तो ध्यान रखना, तो इसका जो सही उत्तर होगा वो बंगबंधु शेख मुजीबर रहमान होगा। तो आगे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी देखते हैं। वर्ष, अच्छा, गांधी शांति पुरस्कार की एक प्रश्न ये भी पूछ सकता है कि गांधी शांति पुरस्कार स्टार्ट कब से हुआ? तो याद रखना कि गांधी शांति पुरस्कार जो था वो सन 1995, उन्नीस सौ पचानवे ईस्वी में इसको स्टार्ट किया। किसने स्टार्ट किया? भारत सरकार ने स्टार्ट किया। और क्यों स्टार्ट किया वो बाद में देखेंगे, लेकिन महात्मा गांधी की 125वीं जयंती के उपलक्ष्य में गांधी शांति पुरस्कार स्थापित किया गया। और दो हज़ार उन्नीस सौ उन्नीस, दो हज़ार उन्नीस बीस के लिए गांधी, गांधी शांति पुरस्कार की घोषणा हुई है, होती है। यह वार्षिक पुरस्कार उन व्यक्तियों या संस्थाओं को दिया जाता है जिन्होंने सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक बदलावों को अहिंसा एवं अन्य गांधीवादी तरीकों द्वारा प्राप्त किया हो। तो बंगबंधु शेख मुजीबर रहमान को किया गया। चलिए चलिए देखते हैं यहाँ पर कुछ और। विजय हजारे ट्रॉफी 2021 किसने जीती? मुंबई टीम ने जीती। International women of courage award, तो यहाँ पर देखेंगे करेज, करेज मीन्स हम बोल सकते हैं साहस, तो करेज से साहस और साहस से ही शंकर, तो सासे सासे साहस सासे शंकर, तो international women of courage award Gausalya Shankar, Gausalya Shankar को सम्मानित किया गया। और BBC Indian sports women of the year awards 2020 हैं कोनेरू हम्पू को, कोनेरू हम्पू ने, हम्पी ने जीता। तो यहाँ देखेंगे दो चीज़ें हैं यहाँ पे, इंटरनेशनल वुमेन ऑफ करेज की अगर बात आए तो कौशल्या शंकर, लेकिन वहीं पर BBC Indian sports women of the year award BBC की बात आती है तो कोनेरू हम्पू ने जीता हुआ है। चलिए बढ़ते हैं आठवें प्रश्न की ओर। पाब्बी एंटी टेरर 2021 नामक संयुक्त आतंकवादी विरोधी अभ्यास किस संगठन द्वारा आयोजित हुआ? तो किस संगठन द्वारा आयोजित हुआ, ये पहला प्रश्न। कौन कौन देश शामिल थे इसमें, किन किन देशों ने इसमें भाग लिया, वो इसका दूसरा, दूसरा प्रश्न होगा इसका। तो पाब्बी एंटी टेरर जो है उसमें एक तो भारत, भारत देश है, दूसरा पाकिस्तान देश है और तीसरा चीन, इन तीनों देशों ने हिस्सा लिया हुआ था। तो पाब्बी एंटी टेरर और किस संगठन द्वारा आयोजित किया, तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका एससीओ। चलिए एससीओ के बारे में जान लेते हैं, थोड़ी चर्चा कर लेते हैं एससीओ के बारे में कि एससीओ है क्या। तो एससीओ का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है आपका शंघाई सहयोग संगठन। और ये इसका मुख्यालय कहाँ पर है, तो सीधा सीधा आप देख सकते हैं शंघाई, और शंघाई शहर आपका कहाँ पर है, ये चीन में है। तो ये इसका मुख्यालय बीजिंग में है, और बीजिंग कहाँ पड़ता है आपका, चीन में है।
तो भारत पाकिस्तान अभी बताया हुआ था कि भारत पाकिस्तान और चीन ने इसमें हिस्सा लिया था और इस संयुक्त आतंकवादी विरोधी अभ्यास में हिस्सा लेंगे। और उज्बेकिस्तान में आयोजित क्षेत्रीय आतंकवादी विरोधी संरचना परिषद की छत्तीसवीं बैठक के दौरान संयुक्त अभ्यास पब्बी एंटी टेरर 2021 की घोषणा की गई थी। तो ये घोषणा कब हुई थी? उज्बेकिस्तान में आयोजित क्षेत्रीय आतंकवादी विरोधी संरचना परिषद की बैठक हुई थी। वो भी कौन सी बैठक हुई थी? छत्तीसवीं बैठक होती है उज्बेकिस्तान में। चलिए चलिए देखते हैं, यहाँ पर एससीओ के बारे में बताया हुआ था, थोड़ा सा और पूछ लूँ यहाँ पर, थोड़ा सा और बता दूँगा आप लोगों को। इसकी जो स्थापना होती है वो 26 अप्रैल उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी को होती है। मुख्यालय मैंने अभी भी बताया आपको, बीजिंग चीन में मुख्यालय है इसका। सेक्रेटरी जनरल कौन है इसके? व्लादिमीर नोरोव इसके सेक्रेटरी जनरल हैं। और देश कौन कौन से हैं इसमें? एक तो है आपका शंघाई सहयोग संगठन एससीओ में भारत, पाकिस्तान और चीन, रूस है और कजाकिस्तान, एक आपका उज्बेकिस्तान और किर्गिस्तान और, और आपका एक है तजाकिस्तान। तो पाकिस्तान है आपका, चीन है, रूस है, कजाकिस्तान है, उज्बेकिस्तान है, किर्गिस्तान है और तजाकिस्तान है। तो सहयोग, शंघाई सहयोग संगठन ये आपका एस सी ओ संगठन है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है आपका इंद्रधनुष युद्धाभ्यास भारत और यूके। तो यहाँ पर भारत और यूके की वायुसेना के बीच कौन सा आयोजित किया गया? तो इंद्रधनुष युद्धाभ्यास था एक, और दूसरा आपका अजय वॉरियर युद्धाभ्यास जो था भारत और यूके के बीच आयोजित हुआ। तो इंद्रधनुष युद्धाभ्यास और अजय वॉरियर युद्धाभ्यास ये दोनों आपके भारत और यूके के बीच में आयोजित हुए हैं। और सहयोगी कैजिन युद्धाभ्यास जो है वो भारत और जापान के बीच आयोजित हुआ है। सहयोगी कैजिन युद्धाभ्यास ये भारत और जापान के बीच आयोजित हुआ। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नौवां प्रश्न है आपका, ब्रिंगिंग गवर्नमेंट से पीपल क्लोजर पुस्तक लॉन्च हुई, ये पुस्तक किसने लिखी? डॉक्टर एम रामचंद्रन ने। तो ब्रिंगिंग गवर्नमेंट से पीपल क्लोजर पुस्तक लॉन्च हुई है वो किसने लिखी? डॉक्टर एम रामचंद्रन ने ये पुस्तक लिखी हुई है। दोस्तों याद रखना। ये अगला प्रश्न देखेंगे यहाँ पे, यहाँ पे सीक्रेट कुछ पुस्तकें लिखी हुई हैं। सीक्रेट लैंड ऑफ है क्रिएचर पुस्तक किसने लिखा? कैरोलिन, कैरोलिन यगाका ने लिखी। रोमांटिक रोमांसिंग टारगेट्स पुस्तक को निधि वाडेरा ने लिखा हुआ है। और द कूली ग्रेट वार पुस्तक राधिका सिंघा ने लिखा है। द एज ऑफ पेंडेमिक्स 1817 से 1920 how they shaped India and the world पुस्तक चिन्मय तुम्बे, अच्छी पुस्तक है, चिन्मय तुम्बे ने लिखा है। और yoga also for the godless पुस्तक इंपॉर्टेंट श्री एम ने लिखा हुआ। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। लास्ट प्रश्न आपका, कृपया लास्ट प्रश्न से पहले कृपया हमारे वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ आप लोग लाइक अवश्य कर दें, सब्सक्राइब भी कर दें, बेल आइकॉन भी दबा दें जिससे आने वाले वीडियो आपको मिलते रहें। जो बाइडन के सर्जन जनरल के रूप में किस भारतीय अमेरिकी चिकित्सक को नियुक्त किया गया? तो इसका दोस्तों सही उत्तर जो होगा वो होगा आपका विवेक मूर्ति को किया गया है। हाँ, अमेरिका से रिलेटेड भी आए, अमेरिका का मंत्रिमंडल देख लेते हैं। अमेरिका का मंत्रिमंडल के बारे में बात करें तो <clears throat> एंटनी ब्लिंकन को सेक्रेटरी ऑफ स्टेट बनाया गया। कमला हैरिस सबको पता है अमेरिका की पहली महिला राष्ट्रपति हैं और मैं कमला हैरिस को <clears throat> उप पहली महिला राष्ट्र उपराष्ट्रपति हैं। और एक नाम और याद रखना, जीनेट येलेन, ये अमेरिका की पहली महिला वित्त मंत्री हैं। और लॉयड ऑस्टिन अमेरिका के रक्षा मंत्री हैं और अमेरिका के रक्षा सचिव यानी कि रक्षा मंत्री लॉयड ऑस्टिन हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, ये प्रश्न आप लोगों को बताना होगा। comment में आप सर्च कर, comment में आप comment बॉक्स में जाके comment कर सकते हैं कि विश्व मौसम विज्ञान दिवस कब मनाया गया। इक्कीस मार्च, तेईस मार्च, उन्नीस मार्च, पंद्रह मार्च। पहला प्रश्न। दूसरा, किसने कैच द रेन अभियान की शुरुआत की? तो पर देखेंगे कैच द रेन अभियान नरेंद्र मोदी, नितिन गडकरी, निर्मला सीतारमण, इनमें से कोई नहीं। तो आशा करते हैं आज के प्रश्न आपको अच्छे लगे होंगे। तो कल मिलते हैं नए प्रश्नों के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, नमस्कार।